हेलो जी, मैं हूं तस्वीर और इस वीडियो में मैं देखने वाला हूं इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के ऊपर एक video, Cricomedy Pakistan versus India, जो कि मैच पूरा नहीं हो पाया यार। बड़ा ही मज़ा आ रहा था एंड बड़ी टक्कर का मैच चल रहा था, लेकिन मैच पे पानी फिर गया, बारिश हो गई। खैर जो भी हुआ, एक एक पॉइंट देकर दोनों को कह दिया जाओ अपने अगले अगले मैच खेलो। पाकिस्तान तो सुपर फोर में पहुंच गया है, आ, इंडिया का मैच जो है वो नेपाल से होना है। लेकिन मैच में यार बड़ा ही बहुत मज़ा आ रहा था यार। दो सौ छियासठ पर ऑल आउट हो गई थी यार हमारी टीम। उसके बाद ये था कि बॉलिंग अटैक करना है, बॉलिंग बढ़िया करनी है अगर जीतना है तो। पाकिस्तान की तरफ से बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग देखने को मिली। अब लोग कह रहे हैं कि यार बारिश ने बचा लिया इंडिया को, क्या सच में ऐसा था? स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, let's go.
यार वैसे खुदा की कसम मुझे ज़िंदगी में कभी इतनी तप नहीं चढ़ी होगी जितनी इस बंदे के ऊपर चढ़ी हुई है। पूरा एक तो तेरी ये जो सस्ती ईगो की वजह से ना, एक तो पॉलिटिक्स बीच में घुसा देते हैं ये बकवास किस्म के लोग, पता नहीं आते भी दो दो साल के लिए इस ट्रांसफ़र लेके आते हैं और फिर इस की हरकतें करके स्पोर्ट्स के बीच में घुसे में।
हाँ यार, ये
अच्छा भला पाकिस्तान के अंदर मैच हो रहा था, अभी ये वहाँ पर लेके चलेंगे अपने ससुराल में, कोई श्रीलंका में पता नहीं कौन सा इनका ससुर बैठा हुआ था, उधर जाके वहाँ पर भी इनको मेरे ख्याल में कोई पता नहीं वो डम्बूला है कि क्या उसका बोला गया था इंडिया को कि डम्बूले में मैच कर लो भाई, उधर की फोरकास्ट अच्छी, लेकिन नहीं भाई नहीं, इन्होंने इधर ही मैच करने, क्योंकि डम्बूले में इन्होंने मेरे ख्याल में कोई दस साल से कोई पंद्रह साल से कोई मैच नहीं खेला, तो उनको पिच विच का पता नहीं, तो कहीं हार ना जाए तो हम इधर ही खेलेंगे भाई।
किसी सही जगह पर हो रहा होता मैच तो मज़ा आ जाता, पूरा मैच होता। हाँ,
और ट्रॉफी भी इन्हीं से पूछ लिया करो कि कौन से रंग में इनको चाहिए, वो इनको दे दिया करो पहले। अगर इस तरह चल रहा होता है, इस तरह होता है ना, दामाद जब ससुराल में जाता है तो वहां पर उनकी खातिर तवाज़ो हो रही होती है, उस तरह हो रही होती है ये बी सी सी आई और इंडिया की खातिर तवाज़ो को, जो आपको चाहिए होगा उसी तरह का मैच होगा।
ओ अच्छा, ये सीन था।
और क्या यार मतलब एक तो बिल्कुल गले से यहाँ से पकड़ा हुआ था इंडिया को, पर बचा गई बारिश, बचा गई इनको जो है। खैर कुछ पता नहीं चलता पाकिस्तान के भी किस किस्म के चेज कर रहे थे। वैसे भी डकवर्थ लुइस की जिस अजीब किस्म की कैलकुलेशंस आ रही थी मुझे समझ नहीं आई थी।
लेकिन बॉलिंग आनी चाहिए।
नॉर्मली सेकंड बैटिंग करते हुए आपको फायदा हो रहा था, इधर तो उल्टा नुकसान ही हो रहा था। वनडे के अंदर पांच रन पर ओवर बनाना कोई इतना इशू नहीं है, लेकिन उसको सीधा जितने भी रन्स कम कर रहे हैं तो छह से ऊपर की रिक्वायर्ड रन रेट जा रही है भाई, अहमी छह से ऊपर की जा रही है, कम से कम रन रेट तो पाँच एक पे रखो, ठीक है, विकेट वगैरह हाथ में होती हैं, बट स्टिल डकवर्थ लुइस की जो इस वक्त बन रही थी ना कैलकुलेशन, वो भी कोई अजीब सी ही बन रही थी कि पता नहीं बीस ओवर के अंदर आपने एक सौ पचपन रन बनाने हैं, एक सौ पचपन तो हमारे लिए एक विनिंग स्कोर होता है। खैर एक सौ बावन भी हमने किया था विदाउट एनी लॉस, तो जो भी हो सारा मजा किरकिरा कर दिया इस एक बंदे की वजह से। फुल साजिशें इसने की हुई थी, इसी की साजिशें वो थी ना, हार्ट टेक्नोलॉजी जो होती है, जो पूरे वेदर से तो जलजले भी आते हैं और ये भी वही चक्कर है।
ट्वेंटी ट्वेंटी इनिंग हो जाती वो।
या तो ये रोहित शर्मा के आंसू हैं जो कि ऊपर से गिर रहे थे, इसने पूरे ग्राउंड को गीला किया हुआ था, या फिर शुभमन गिल की जो है ना उसका हर जगह से पानी निकल रहा था, आज तो पिच के ऊपर गया था। इंडिया का प्रिंस I P L का, आहा ये हो आहा, इसको इंडिया से बाहर लेके जाते क्यों भाई, इतनी बुरी तरह से एक्सपोज हो। मैं तो कहता हूँ इसको आउट ही नहीं करना चाहिए था ताकि थोड़ा और एक्सपोज ही होता। कोई मेरे ख्याल में बेचारा जो है वो कोई पाँच छः ओवर वहाँ पे, सात बल्कि ज़्यादा ओवर, सात आठ ओवर वहाँ पे खड़ा रहा और रोया नहीं है, बाकी उसने सब हरकतें कर ली थी, इतनी बुरी तरह से एक्सपोज हो रहा था।
पता नहीं आउट किस तरह नहीं होते, किस तरह बच रहा था, दूसरे एंड पे खड़ा हुआ, ऊपर से दूसरे एंड वाले भी आउट हो रहे, वो अलग इसके ऊपर खौफ तारी हुआ। पता पहली दफा मेरा दोस्त खेल रहा था पाकिस्तान के खिलाफ और पता चल गया।
सात आठ बॉलों तक तो दस बॉलों तक स्कोर ही नहीं गिरा।
और ना खिलाओ पाकिस्तानी प्लेयर्स को I P L के अंदर, ताकि इसी तरह के टूर्नामेंट्स के अंदर आके ना आपके जितने भी लेजेंड्स हैं उनको पता चल जाए कि यार ये तो जिन नहीं, ये तो इंसान नहीं है, मैं तो कुछ और समझ के आया था, ये ये इतनी तेज की बॉल करा रहे हो तो ये तुम्हें तमीज़ नहीं है, तुम थोड़ी स्लो बॉल कराओ तो मैं अगली दफा मैं I P L के ऑक्शन में खरीदूंगा नहीं। उस किस्म की कोई आंखें शाखें दिखाते हैं ना यार, ताकि वहाँ पर जो है थोड़ी आराम आराम से स्लेजिंग भी ना हो, बिल्कुल आराम आराम से पोली पोली बॉलिंग हो रही हो कि भाई कहीं गुस्ताखी ना हो जाए प्रिंस साहब की।
सबसे बड़े विकेट यार,
खैर दस दिन पहले से पता था यार कि यहाँ पर बारिश हो रही है, पूरी दुनिया लगी हुई थी, इवन जो कुत्ते बिल्ले थे ना वो भी उनको पहले पता चल जाता है ना, भौंक रहे होते हैं कुछ होते हैं जब भी आंधी तूफान आ रही तो कुत्ते बिल्ले भी भौंकना शुरू हो गए थे, बाबा बहुत ज़्यादा बारिश आ रही, बहुत ज़्यादा बारिश आ रही। लेकिन हमने मैच नहीं चेंज करना क्योंकि मैच ना हुआ, एटॉमिक एक्सप्लोजन हो गया जो वहाँ पे ना, हमें तीन साल से प्लांट बना के एक जगह के ऊपर जो है प्लान कर रहे होते हैं और इसी टाइम पे इसी वक्त होगा, five four three two one अभी ब्लास्ट ऑफ इस तरह करना है, और बल्कि नासा का कोई मिशन हो गया, मैच ना हुआ भाई। प्लेयर्स जो हैं वो आजकल कौन सा ज़माना हुआ है, वो पिछले महीने था रिजवान जो है वो सुबह इधर फिफ्टी मार रहा है, शाम को कनाडा के अंदर जाके वहां पर भी फिफ्टियां मार रहा है यार। मतलब ऐसी कौन सी इतनी बड़ी यार सियासत हो गई है कि यार नहीं दस दिन से पता भी है कि इधर बारिश हो रही लेकिन फिर भी मैच नहीं चेंज होगा। टिकट बिक गया भाई, टिकट वापस रिफंड कर दो, ऊपर से पचास पचास रुपए और कर दो, छह मिनट में दूसरा टिकट बिक जाते हैं पाकिस्तान इंडिया मैच के।
हाँ यार शिफ्ट कर देते यार, मैच पूरा होना चाहिए था।
जितने भी जो आपके ब्रॉडकास्टर्स हैं वो भी उठा के अपने कैमरे शैमरे जो है पहुंच जाते हैं यार। दस दिन से जब पता है कि यहाँ पे बारिश, खैर नहीं वो तो बी सी सी आई को ही बेसिकली उनकी परमिशन भी तो चाहिए होती है ना, किधर जाना है किधर नहीं जाना आपने। खैर जो भी हो यार, आज जो जो मैच होता है ना, जो बाकी जो मजे का होता है इंडिया और पाकिस्तान का, वो यही होता है कि इंडिया की बैटिंग हो रही है और पाकिस्तान की बॉलिंग हो रही है, वो तो हमने देख लिया। और उसके अंदर जो लताड़ा है पाकिस्तानी बॉलर्स ने, ओए होए होए, मैं कहता हूँ पहली दफ़ा हुआ है मेरे ख्याल में, नहीं पहली दफ़ा तो नहीं आ, लेकिन दस विकटें पेसर्स ने जो ली हैं ये पता नहीं कितने, कोई हमें पंद्रह बीस साल के बाद ही हुआ है।
तीन चार तीन
दो हज़ार चार में मेरे ख्याल में आखिरी बार जो है वो ओ डी आई में दस की दस विकटें पेसर्स ने ली थी पाकिस्तान की, और क्या खूबसूरत विकटें ली।
तीनों ने ही ले लिए
और जो कोई लीड कर रहा था ना इन सबको, वो था मेरा दोस्त शाहीन। और शाहीन ने जो मेरे दो हमारे कोच कोच को जो आउट किया है रोहित शर्मा भाई को, उनके पहले भी बयान आ रहे थे, उसके बारे में मैंने बात नहीं की, वो डरे हुए थे कि जी किससे डर लगता है, कौन सा आपको लगता है बेहतर प्लेयर है, तो फौरन आगे से ये कह रहे थे कि नहीं नहीं मैं किसी एक का नाम ले लूंगा तो बाकी नाराज़ हो जाएंगे।
कोच, लेकिन इस बार नहीं दिया था ऐसा कोई बयान।
कोई नाराज़ नहीं होता, नोबडी गिव्स अ डैम के आप <laughs> किसका नाम ले रहे हैं किसका नहीं नाम ले रहे हैं। आप सीधा कहेंगे बाकी जो लेफ्ट हैंडर्स वगैरह हैं ये सब चीज़ें वो आपको काफ़ी दफ़ा पेल चुके हैं, तो आप उनके बनी बने में दो छक्के मार देना, तीन छक्के मार देना, ये नॉर्मल चीज़ है, लेकिन विकटें देना जो है ना वो ज़रा नॉर्मल चीज़ नहीं होती। तो काफ़ी दफ़ा हो गया आपके साथ मेरे ख्याल में, अब आप की बस दिन आगे। लेकिन वो भी दिन थे ना जब ये बोला करते थे कि मैं जब कोच बनूंगा तो फिर इनको सिखाऊंगा बनना, वो भी दिन थे, हंस रहे थे। बस देखो ना किसने सोचा था कि बस कुछ ही सालों के अंदर टेबल्स कैसे टर्न हो जाएंगी, कैसे उसको बनी बना के आउट किए।
दो आउट स्विंगर्स मारे और फिर उसके बाद बीच में जो ये पेट की धुन्नी काटती हुई बॉल गई और बोल्ड की है जो मेरे शाहीन आफरीदी ने इनको की है।
इन स्विंग मार दिया यार, बहुत प्लान किया था,
वो शाहिद आफरीदी का बयान आया ना, वो कह रहा है कि मैं चला गया हूँ, एक और आफरीदी आपके लिए छोड़ गया हूँ। फिर उसके बाद कोहली भाई जो है उनको भी आउट कर दिया, उनकी भी खैर थोड़े से अनलकी भी हुए, लेकिन जो भी हो बीट हो गए थे। ऊपर से वो शॉट पता नहीं क्या खेल रहे थे, ना फ्रंट फुट पे ना बैक फुट पे, ऊपर से वही पांचवी स्टंप के ऊपर से जो है वो खेलने की कोशिश कर रहे हैं और बॉल जो इनसाइड एज हो के उनके पेट से लग के और फिर उसके बाद नीचे खरगोश ने जो है वो हेडर मारा और पीछे बोल्ड भी हो गया।
वो ज़ीरो शॉट था।
सब कुछ बहुत ही उनके खिलाफ हो गया, वो भी चले गए सब। ये शाहीन अफरीदी ने छाया हुआ है ना। शुरू में जो बॉलिंग करा रहा था वो थोड़ी हल्की थी, मतलब थोड़ी सी लेग साइड के ऊपर ज्यादा बॉलिंग हो रही थी और उसके बाद बीच में जब बारिश की ब्रेक आई, अंदर गया वहां पर पूरा फोकस बैठा हुआ था, उसको पता था कि बेटा मैंने जो है ना बॉलिंग वो थोड़ी गलत करा दी और वापस आके पी गया। मुझे तो ये समझ नहीं, मैंने उस वक्त भी ट्वीट किया था कि ये टॉस जीत के पहले बैटिंग करने वाली कौन सी तुक बनती थी। मेरे ख्याल में कुछ थोड़ा ज़्यादा ही जो है ना ये मैसेज भी देना चाह रहे थे शर्मा साहब, और प्लानिंग भी करके आए थे, पूरी की पूरी तैयारी करके आए हुए थे, टांगे खोल के खड़े हुए थे, स्टांस भी उन्होंने चेंज किया हुआ था, उनको पता था कि इन साइड मारता है ये जो शाहीन है यॉर्कर्स, तो वो उसकी पूरी तरह तैयारी करके आए हुए थे। और शाहीन इसलिए थोड़ा सा बैकफुट पे भी चला गया था, उसके बाद फिर उसने यॉर्कर वॉर्कर कराई भी नहीं, उसको पता था कि ये तैयारी करके आए हुए, तो ओवर हो गया। बहुत ज़्यादा जिस चीज़ की तैयारी की थी, दूसरी चीज़ें भी हैं, ये खाली ये बॉलर यही तो नहीं खाली बॉल करा रहा होता ना, इतना आसान होता इसको खेलना तो फिर हर एक ही खेल रहा होता। बट खैर ये जो डिसीजन थी वो बहुत ही अजीब थी। मैंने ट्वीट भी यही किया था कि एक तो ओवरकास्ट जो थी वो मतलब ओवरकास्ट कंडीशंस हैं आपकी, तो बॉल वैसे ही शुरू में इधर उधर हो रही होती तो आप क्यों पहले बैटिंग करना चाहेंगे। दूसरी बात यह कि अगर बारिश हो रही है जो उसके अंदर अगर डकवर्थ लुइस आपका लगा हुआ हो तो आपको बेहतर आइडिया हो जाता है कि यार अच्छा ठीक है, मैंने पंद्रह ओवर्स के अंदर इतने रन बनाने हैं, मैंने सोलह ओवर्स के अंदर इतने रन बनाने हैं, तो मैं डकवर्थ से ऊपर ही जाऊंगा, ताकि अगर बाद में बारिश आ भी जाती है तो कम से कम मुझे पता हो कि टारगेट क्या होना चाहिए, विकेटें नहीं गिरानी, ये नहीं करना, वो नहीं करना, और वो ईजी हो जाता है सेकंड बैटिंग करने वालों के लिए टारगेट। ये और बात है कि हमें जो इस बार टारगेट दे रहे थे वो कुछ अजीब ही था। अगर आपने पांच ओवर्स खेल लिया तो फिर आपकी फेवर में जाना शुरू होता है। तो ये टॉस जीत के पहले बैटिंग करने वाली अजीब ही बात थी। और दूसरी बात ये कि जो मैंने अपने ट्वीट में भी जिक्र किया वो यही किया है कि भाई पाकिस्तानी बॉलर्स को अगर आप सर्वाइव करने की कोशिश करेंगे ना तो आप कहीं के नहीं रहेंगे, आप जलील ही हो जाएंगे, आपको स्कोर ही करना पड़ता है। और वही हो रहा था, उन्होंने कहा कि जी बॉल थोड़ी मूव हो रही है, शुरू में सर्वाइव कर लेंगे। पहले ओवर के अंदर भी इसका कैच था जो कि फ़खर ज़मान ने छोड़ दिया था, वरना वहीं पर ही गेम ओवर हुई भी थी जिस प्रेशर में थे।
हाँ, कैच छूटा था,
और जो उधर गिल्ली के साथ भी जो हो रहा था, नसीम शाह जो हरकतें कर रहा था, नसीम को एंड में आके विकेट्स मिल गई, बहुत ही अनलकी रहा है।
मिसफील्डिंग बहुत हुई है।
अदरवाइज जितनी खूबसूरत बॉलिंग ये करा रहा था ना, वो गिल्ली को ही पता है और इसको पता है कि क्या कुछ हो रहा था। खैर बड़ा लकी है भाई ये शर्मा भी जो है ना, आज इसको बारिश ने बचा लिए। और पिछला जो मैच हुआ था ना इनके अंदर, उस दिन मोजज़े हुए थे, मोजज़े। एक तो नो बॉल्स थी नहीं, वो क्रीज से बाहर गया हुआ है, यूं नीचे डिप हो रही है, उसके ऊपर नो बॉल के ऊपर तो चलो छक्का भी मार दिया, फिर नो बॉल भी दे दी, फिर बोल्ड भी हो गया, उसके ऊपर तीन रन भी बढ़ गए। और फिर भी उन सबको अगर इग्नोर भी कर दिया जाए तो एक बंदे की ऐसी इनिंग्स जो शायद खुद भी उसको नहीं पता, जिस तरह के उसने पता नहीं क्या क्या शॉटें मार के रन बना लिए थे। ये खोली वाली इनिंग्स ये रोज़ होती भी नहीं है। उस दिन भी मोजज़े ने इसको बचा लिया था और आज फिर बारिश ने इसको बचा लिया। बड़ा कोई लकी आदमी है। सबसे बड़ी जो इसकी डिसीजन थी टॉस जीत के पहले बैटिंग करने की, उसी के ऊपर सब बातें आ जानी थी। मेरा ख्याल है वो बाबर ने भी कोई इस किस्म की बात की कि मैं भी पहले बैटिंग कर रहा था, मुझे तो समझ नहीं आ रही थी कि ये कौन सी पता नहीं भंग शंग पी के इस किस्म के बयान दे रहे होते हैं, बट uh, मेरा ख्याल में तो ये टॉस के बाद बिल्कुल भी बैटिंग नहीं करनी चाहिए थी। बॉल स्विंग हो रही है ये और कोहली का जो ये रिएक्शन है ना वो बस ये इस गेम की हाईलाइट है जो उसकी आंखें बाहर आई हुई थी।
कोहली आउट पर
खैर इसी सब के अंदर मैं हाईलाइट करना चाहूंगा शाहीन की जो है फाइफर होने वाला था, उसकी चार विकेटें हुई हुई थी, लास्ट बॉल वगैरह था अपने स्पेल की और भूमि ने छोड़ दी बॉल, उन्होंने ना उसको खेला, हालांकि अड़तालीस उनचास ओवर चल रहा है उसके अंदर तो वैसे ही हर बॉल के ऊपर छक्का मारने की जरूरत होती है, उन्होंने छोड़ दिया बॉल कि जो मर्जी हो जाए इसको मैंने पांचवी विकेट नहीं देनी। बड़ी यार तूने छोटी हरकत की भूमि, मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी, तुझे यही था कि यार बस इस पूरी कायनात पे सिर्फ एक मैं ही बॉलर रहा हूँ, इसको क्यों पांच विकेटें, इसकी क्या इतनी मजाल के ये पांच विकेटें लेके चला जाए।
नहीं देनी है। हाँ।
तो उसने ये हरकत की थी यार, छोटी हरकत की है भाई। अभी तू कमर की दर्द से वापस आया, ये ना उस तरह छोटी सोच अगर रखोगे दोबारा भी मोच, छोटी सोच और पाँव में मोच इंसान को जलील करा देती है भाई। ये ना हो कि कोई मोच वोच आ जाए आपको, फिर मुझे ना फिर पकड़ना। मैंने पहले भी इस किस्म की कोई बातें की हुई हैं आप लोगों की टीम के बारे में ही, और फिर वो हो भी गई थी। खैर यार जो भी हो, ये श्रीलंकन ग्राउंड स्टाफ को मैं पहले ही पता नहीं कितनी दफ़ा बता चुका हूँ कि बेहतरीन परफॉर्मेंस होती है इनकी। ये पूरा का पूरा जो है ना वो बुरके में लिपटी औरत की तरह उसको लपेट देते हैं ग्राउंड को। और इसी बारे में हमें पिछले दिनों वो इंग्लैंड वाले भी कह रहे थे कि हमारे पास क्यों नहीं, भाई ले जाओ यहाँ से, खुशी खुशी आएंगे बेचारे जो है वर्क वीज़ा के चक्कर में श्रीलंकन वहाँ पे पहुँच जाएंगे जाके आपके ग्राउंड वगैरह भी। उधर इंग्लैंड में तो बारिश हो रही है, एक तो सबसे ज़्यादा क्रिकेट भी उन्होंने खेलनी होती है, सबसे बड़े इवेंट्स और सबसे बड़े बड़े मैचेस भी उन्होंने बनाने, तो ऊपर से वहाँ पर सबसे ज़्यादा बारिशें भी हो रही थी। तो इस तरह की आप भी कोई तैयारियाँ रखें जिस तरह के ये कर रहे होते हैं। खैर बेचारे इस तरह तो बचा नहीं सके, लेकिन जब भी बारिश रुकती थी तो फौरन सूखा हुआ ग्राउंड वापस खड़ा हुआ होता था, हेयर ड्रायर से सुखा देते। खैर और भी बातें हो रही हैं जिसके अंदर सबसे बड़ी बात ये हो रही है जिसके ऊपर मैं भी काफ़ी ज़्यादा एग्री करता हूँ, और वो ये करता हूँ कि बाबर ने कप्तानी में वैसे इस दफ़ा जो है ना थोड़ी कमज़ोरी कर दी थी। मतलब जब हम चढ़े हुए थे उसके अंदर इनके साठ के ऊपर चार आउट थे और बीच में हमने स्पिनर्स को लगा दिया था कि स्पिनर आ गए।
हम्म फास्टर्स के ओवर ही रह गए थे।
पूरी दुनिया कह रही थी कि जी ये पिच जो है वो स्पिनर्स की है, स्पिनर्स की। अब कह रहे थे कि पेसर वेसर भी इसमें होने चाहिए थे कि नहीं होने चाहिए एक्स्ट्रा। यार पहली ही बात तो ये है कि ठीक है उसने कप्तानी तो गलत की है, लेकिन अब आप देखें कि आपके जो पेसर्स हैं वो पूरे हैं, जो स्पिनर्स आपके दो इस वक्त खेल रहे हैं टीम के अंदर वो दोनों ऑलराउंडर्स हैं, वो फुल टाइम स्पिनर्स तो कोई भी नहीं है आपकी टीम के अंदर। आपका शादाब भी जो है वो एज एन ऑलराउंडर खेलता है और नवाज भी ऑलराउंडर ही खेल रहा होता है, दोनों बैटिंग कर रहे होते हैं, इसलिए उनको डाला है। एक मेरा ख्याल में हम इनमें से एक किसी एक को निकाल के आप फ़हीम अशरफ को डाल सकते हैं। और ट्रिकी सीन ही है मेरा ख्याल में तो ये इन पिचेस वगैरह के ऊपर स्पिन चलती है और इंडिया में भी कोई इसी किस्म का माहौल होगा, लेकिन लोग ये भी बात कर रहे हैं कि इंडिया के खिलाफ जो है वो पेस पाकिस्तान की कितनी चलती है और स्पिनर्स उतने नहीं चलते। यार अगर आपके पास स्पिन के ऑप्शंस ना हो और आप सारे पेसर्स खिला रहे हो ना और एक दफ़ा कुट खा लें अगर आपके पेसर्स, तो फिर बहुत मसला हो जाना है तब भी कि यार कोई स्पिनर ही नहीं इतनी टर्न होती है।
पेस तो चलती है हाँ,
अभी भी इन्होंने तो इनके स्पिनर्स आए नहीं, वरना पता भी चल रहा था। मेरा ख्याल में हमारे जो स्पिनर्स हैं उन्होंने बहुत ही हल्की बॉलिंग की है, ना शादाब ने अच्छी बॉलिंग की थी ना नवाज ने अच्छी बॉलिंग की है। तो इतनी कप्तानी का मसला नहीं है ना ही टीम सिलेक्शन का, जितनी बॉलर्स का मसला था। और अच्छा है कि ये चीज़ अभी हम हाईलाइट कर रहे हैं बजाय इसके कि मैच जीते में और सब छलांगे मार रहे होते हैं, लेकिन बहुत ही एवरेज किस्म की बॉलिंग की और बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है इस लेवल के ऊपर आके। दूसरी चीज़ जो कि बहुत ही एवरेज हुई थी और बल्कि इनफैक्ट बहुत ही पुअर हुई थी, वो थी फील्डिंग। ऐसी स्लोपी, मतलब बटेरे निकल रहे हैं हाथों से नीचे झुक रहे हैं, इधर से बॉल निकल रही है उधर से बॉल निकल रही है, चौके हो रहे हैं, डायरेक्ट हिटे तो लग नहीं रही हैं, अजीब कोई गंदी फील्डिंग की है।
बहुत ज़्यादा। हाँ, सबसे ज़्यादा गंदी फुल फील्डिंग।
पच्चीस से तीस रन एक्स्ट्रा दिए हैं और उसकी वजह से आप ये देखें ना कि जब आप एक चौका रोक लेते हैं तो प्रेशर भी तो बनता है ना।
इंडिया के फेवर में जा रही थी वो,
अगर पूरे ओवर के अंदर कोई चौका नहीं लगा तो अगली ओवर के अंदर प्रेशर में आया हुआ होता है बैटर, वो आखिरी बॉल के ऊपर चौके भी लग रहे हैं, मिस हो रहे हैं, कोई आगे स्लिप हो रहा है, पीछे से निकल रही है, कोई पीछे स्लिप हो रहा है, आगे से निकल रही है, हाथों के बीच में से बॉलें निकली हैं, फंबल इतनी दफ़ा हुए हैं, ये बहुत ही अलार्मिंग था। मतलब अजीब इतना ज़्यादा मुझे लग रहा था कि शायद बॉल गीली होगी या कुछ, फिर भी बहुत ही घटिया फील्डिंग की है। खैर जो भी हो मेरे दोस्त ईशी किशी और पांडू जो है उनकी पार्टनरशिप को दाद देनी पड़ेगी। दोनों ने जो है वो सुर से सुर मिला के क्या ज़बरदस्त ठुमके मारे हैं, खूबसूरत बैटिंग की है।
इन्होंने स्कोर पहुंचाया भाई।
ईशी किशी से मुझे ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी क्योंकि मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं वो कोहली को ही कॉपी करने में ही लगे हुए होते हैं, स्वैग के ऊपर ज़्यादा जोर है। पांडू तो मेरा दोस्त आज वैसे स्वैग श्वैग कोई नहीं दिखा रहा था, सिर्फ और सिर्फ कमिटेड ही था। हम लोग बात करते रहते हैं कि कोहली ने ये इनिंग्स खेल दी, वो इनिंग्स खेल दी। मेरा ख्याल में पांडू ने जितनी पाकिस्तान के खिलाफ इनिंग्स खेली हुई, हर दफ़ा बेहतरीन कंट्रीब्यूशन की भाई इस बंदे ने, और आज फिर एक बेहतरीन इनिंग्स खेल के गए।
ये चलता है बंदा।
और दोनों ने जो पार्टनरशिप की थी वो हंड्रेड की स्ट्राइक रेट के ऊपर भी की थी। बाकी तो मतलब ओ डी आई के अंदर इतनी रिक्वायरमेंट भी नहीं थी, स्पेशली जिस प्रेशर के अंदर आप खेल रहे थे। बहुत ही पॉजिटिव और बड़ी ही खूबसूरत इनिंग्स खेली है, दोनों ही गेम चेंजर थे, वरना खुदा की कसम इनसे डेढ़ सौ रन भी नहीं हो रहा था। पूरी की पूरी टीम फेल हुई है, कोई मेरा ख्याल में बीस से ज़्यादा रन बना के नहीं गया, सिर्फ यही दो जो हैं वो अस्सी अस्सी पचासी पचासी बेसिकली रन बना के बैठे हुए थे। वो शर्मे और धोनी को चाहिए कि ये पांडू और किशन को जो है ना ये दूध में नलाएं, इनकी जो है आरतियाँ उतारें, इनकी पूजा करें जो उनको आज इज्जत बचा ली। खैर यहाँ पर बात करना चाहूँगा मेरी रूफी को भी। रूफी को शुरू में थोड़ी सी कोट वोट पड़ी, लेकिन आयर को लेके गया, फिर ईशन किशन को भी लेके चला गया और मेरे ख्याल में वो उन्होंने सेंड ऑफ दिया, उसके ऊपर बड़े नाराज हो रहे हैं।
पांड्या ने तीन चौके मारे थे, वो सबसे टफ ओवर।
भाई फास्ट बॉलर्स के ऐसे ही सेंड ऑफ होते हैं, थोड़ा रिलैक्स हो जाए। वो जब टेम्पर हाई होता है ना, कभी भाग के आए हो, कभी एक सौ चालीस पे बॉल कराई हो, पैंतालीस पे पचास पे गए हो, तो आपको पता चले कि किस तरह खून जो है वो ऊपर नीचे हो रहा था। तो इसी किस्म का हो रहा था। टेक it easy. अच्छा है थोड़ी एग्रेशन वगैरह भी नजर आई, वरना कल से जो भाईचारे चल रहे हैं, एक दूसरे को लॉलीपॉप खिला रहे हैं। खैर बूट शूट के तस्मे खुले हुए हैं तो ये बंद कर रहे हैं, ये अच्छी चीज़ होती है।
हाँ हाँ, लेकिन भाईचारे में भी मज़ा ये
कम अज़ कम जो है वो हेल्दी कॉम्पिटिशन होना चाहिए। इस वगैरह ने भी ये सब चीज़ें शेयर की हुई, तो अच्छी बात है कि प्यार मोहब्बत से ही जाए, बट स्टिल कहीं ना कहीं वो जो एक एलिमेंट होता है ना, जो शोएब अख्तर वगैरह ने सबने रखा हुआ था, उनके भी प्लेयर्स इस तरह रखते थे, थोड़ा सा वो एक एलिमेंट होना चाहिए, बहुत ही थल्ले ना लगो, बिल्कुल फैन बॉय वाले मोमेंट नहीं होने चाहिए।
मैच के बाद भी।
खैर दूसरी खबर इनकी भी आ रही है, उर्वशी की भी आ रही है, शोधी हुई थी मैं खबर नसीम शाह की, उन्होंने स्टोरियाँ लगाई यार, इसको कोई अटेंशन दे दे भाई इस बीबी को यार, बड़ा इसने दिमाग खाया हुआ है, जो भी है यार, जान ही नहीं छोड़ रही भाई।
उर्वशी फिर से,
फील्डिंग हमने बहुत ही फटीचर की हुई थी और शेडी वैसे भी बॉलिंग बॉलिंग में कुछ खास करनी नहीं था, लेकिन एंड में जो उसने कैच पकड़ा था ना उसकी वजह से मजा आ गया था। कहीं ना कहीं जाके थोड़ा बहुत याद आएगा, अच्छा ठीक है हम भी फील्डिंग कर सकते। लेकिन कप्तानी में जो मैं बात कर रहा था वो यही बात कर रहा था कि भाई हमारे पास एक पेसर जो था उसका ओवर ही कम हुआ था, नसीम शाह के नौ ओवर हुए हैं। मतलब यहाँ पर मेरे ख्याल में बहुत ही गलती होगी, अब्दुल्ला शफीक है कि कौन है वो बीच में आगा जो है उसको भी आपने ओवर करवाया। ये मुझे कुछ समझ नहीं है कि इसकी क्या तुक बनती है, आपके पेसर के जो है अपने ओवर ही खा ली हो तो शुक्र है कि पचासवीं तक बात ही नहीं गई है, वरना और ज़्यादा एक्सपोजर आता कि भाई ये क्या हुआ है।
सलमाना,
तो मेरा ख्याल में ये क्रूशल मैचेस में और आगे वर्ल्ड कप वगैरह आ रहे हैं, ये कप्तान साहब को ये चीज़ें सीखनी पड़ेंगी। हमारे एक्स पी एम जो है वो भी ट्वीटे श्वीटे कर रहे थे और वो जब भी मैच देख रहे होते हैं तो कभी ना कभी इसी किस्म का कुछ हो जाता है, बट यार वाह क्या बात है, ज़बरदस्त।
शहबाज,
खैर दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो रही है और मैं अब आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर ही मिलूंगा। मैच थोड़ा सा दिल ख़राब हो गया, इस तरह नहीं होना चाहिए था, थोड़ा और बेहतर हो जाता अगर हो जाता। बट चलो जो भी हो, कम अज़ कम जो कॉन्टेस्ट होता है वो पाकिस्तानी बॉलिंग और इंडियन बैटिंग का ही होता है और वो पाकिस्तान जीत चुका है।
पूरा होना चाहिए था यार।
तो कहीं ना कहीं धाक तो बैठ गई है इंडिया वालों के ऊपर और उनको पता तो चल गया है कि इस मैच में किसने ओन किया है, तो वो पाकिस्तानियों ने किया और उसके अंदर शाहीन शाह अफरीदी और नसीम एंड then Rufi, सब ने जो है बेहतरीन बॉलिंग कराई। मज़ा आ गया फास्ट बॉलिंग देखने का, मज़ा जो है ना फास्ट बॉलिंग का ही है, थ्रिल जो है उसी से आती है और जब उसको सर्वाइव कर रहे होते हैं बैटर्स तो उसका भी बहुत मज़ा आता है। खैर मैं मिलूंगा आप लोग से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करो यार। हर वक्त दो सौ से ज़्यादा एपिसोड हमारी होगी, मैं दो सौ पाँचवीं एपिसोड है, तो दो सौ पाँच बंदे जो है कम से कम वो घंटी को ज़रूर दबाएँ, क्योंकि यार ये जो एल्गोरिथम है ना ये यूट्यूब वाला, ये अब दिखाता ही नहीं है किसी को वीडियोज़ वगैरह। यार जब मुझे लोग पूछ रहे होते हैं भाई वीडियोज़ किधर, वीडियो किधर, इधर ही है वीडियोज़ भाई, आप लोग ज़रा इंगेज करेंगे, घंटी वंटी दबाएंगे तो आपको यूट्यूब बताएगा कि इसकी कोई वीडियो आ गई, अदरवाइज बताता ही नहीं। खैर आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अभी एशिया कप तो चल रहे हैं, तो जितने भी मैचेस होंगे उनके बाद मैं आप उनके बारे में बात भी करूँगा। तो देखते हैं अगला जो पाकिस्तान का मैच होता है, दुआ करें कि वो कम अज़ कम बारिश की नज़र ना हो, वरना जे शाह साहब जो हैं वो उनको अल्लाह लंबी उम्र दे, इसी तरह के लीडर्स इनको मिलते रहें और इसी तरह गेम जो है वो हमारी बर्बाद होती जाए। खैर करा लो और तुम लोग करा लो इधर मैच। मैं मिलता हूँ आप लोग से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय।
जी हाँ, अगर लीड की बात करें कि किसने लीड किया, इंडियन बैटिंग ने या फिर पाकिस्तानी बॉलिंग ने, तो जी हाँ पाकिस्तानी बॉलिंग थोड़ा सा ऊपर रही है, जी हाँ हावी रही है, ये मैं भी मानता हूँ। लिटरली ये कहना पड़े पड़ेगा कि इंडियन बैटिंग पहुंची ज़रूर है वहाँ तक ईशान की वजह से, हार्दिक की वजह से, लेकिन बड़े नाम जो थे रोहित और कोहली, उनको गिरा लिया था। और क्या ज़बरदस्त प्लानिंग की थी यार, ओ my God. मुझे वो तीनों बॉलें याद हैं जब आउट हुए थे, उससे पहले की दो बॉलें जो बाहर जाती हुई शाहीन की, रोहित शर्मा को जो आउट किया था, और फिर एक इन स्विंग डाल दी भाई। क्या कमाल का खेला है भाई, दिमाग से भी खेला है, हाथ से भी खेला है। दो बाहर चकमा दिया कि मैं बाहर को ही डालूंगा, तीसरी बॉल अंदर कर दी, पैड और बैट के बीच में से। ये होती है प्लानिंग। विकेट गिराया एक बड़े खिलाड़ी का, मानना पड़ेगा भाई बॉलिंग में तो दम है। पेसर्स ने दस के दस विकेट ले लिए। आ, फेल हुआ या नहीं हुआ उसकी बात मैं नहीं करूँगा, वो इस वीडियो के अंदर हो चुकी है। मैं इतनी बात करूँगा कि जी हाँ दोनों में से बैटिंग पहुँची थी आ, टक्कर तक, ठीक है। नहीं अगर वो चलते, पांड्या नहीं चलता या फिर सिर्फ पांड्या चलता, ईशान किशन नहीं चलता, तो भी उतना स्कोर नहीं हो पाता, दो सौ के आसपास हो पाता। लग रहा था कि यार हाँ अब टीम हमारी लड़ेगी, वरना लड़ने लायक मैच पहुंच नहीं रहा था यार। अब ये चर्चाएं हो रही हैं, ये बातें चल रही हैं कि यार barish ne bachaya लिया, बारिश ने बचा लिया, क्योंकि पाकिस्तान की बैटिंग मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि बहुत टक्कर के चलता। जीत और हार का तो फैसला मैं यहाँ पर बैठकर नहीं कर सकता कि कौन जीतता, आ, लेकिन टक्कर का चलता मैच। इंडियन बॉलर्स भी थोड़ा परेशान, थोड़ा नहीं काफ़ी परेशान करते और उतना स्कोर करने नहीं देते, क्योंकि चेज़ करते हुए इंडिया और पाकिस्तान का मैच हो और सेकंड इनिंग में चेज़ करना इतना आसान नहीं होता है भाई। अफसोस है कि मैच पूरा नहीं हो पाया, लेकिन मज़ा आया यार, जितना भी मैच हुआ उसमें मज़ा आ रहा था। पहले शाहीन का जलवा चला, नसीम का जलवा चला, हारिस रऊफ़ का जलवा चला। और सबसे बुरी बात तो यार मुझे ये लगी यार, टेस्ट मैच बना देते लेकिन ऑल आउट ना होते। एक तो रोहित नहीं चले, हमारे कोहली नहीं चले, उसके अलावा आप देखें तो ऑल आउट हो रही है टीम। ये सबसे बड़ी ज़िल्लत जो होती है ना वो <laughs> महसूस हो रही थी। ऑल आउट ना होते यार पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कम से कम, तो तीसरी चीज़ तो बचा ही लेते। दो क्या कहते हो comment सेक्शन में बताओ। एंड करते हैं इस वीडियो को, बाय।